हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे चिकन। चलिए तो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने चिकन को काट के अच्छे से धो लिया है। तो इसमें हम मसाला डालेंगे। तो देखिए मैंने नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार, और अभी हम एक चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और एक डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और डेढ़ चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच हम काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। और फ्रेंड ये सारा मसाला हम डाल के बहुत अच्छे से मिलाएंगे इसको। और यहाँ देखिए लास्ट में मैं डाल रही हूँ लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ और कुछ मैंने प्याज को अच्छे से काट लिया है। तो देखिए प्याज को भी मैंने डाल दिया है और इसमें मैं थोड़ा सा सरसों का तेल तेल डालूंगी, कच्चा वाला तेल। तो फ्रेंड देखिए इसको मैं गैस पे नहीं चढ़ाया है, मैंने कढ़ाई को नीचे ही रखा है। सारा मसाला डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी। और लास्ट में देखिए मैंने डाला है मिर्च पाउडर। सब कुछ मसाला मैंने डाल दिया है। अभी मैं अपने हाथ से ही अच्छे से मिला लूँगी मसाले को। फ्रेंड इसको अच्छे से मिलाना है ताकि चिकन में अच्छे से मसाला चला जाए। तो आप एक बार इस तरीके से बना के देखना चिकन। तो देखिए सारा मसाला मिलाने के बाद मैंने कुछ देर रख दिया था ढक के, और फिर देखिए मैंने अभी चढ़ा दिया है। चूल्हे पे बना रही हूँ मैं चिकन, तो मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया है। तो इसको हम फ्राई करेंगे बहुत अच्छे से। फ्रेंड चिकन को हम जितना फ्राई करें करेंगे उतना ही टेस्टी बनेगा। तो फ्रेंड चिकन को तब तक फ्राई करना है जब तक कि मसाला नीचे से चिपके ना, तब तक इसको फ्राई करना है। तो देखिए हम किस तरीके से फ्राई कर रहे हैं, तो आप भी देखिए लास्ट तक। और इस तरीके से आप भी एक बार चिकन बना के देखना, आपकी भी चिकन बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो देख सकते हो आप चिकन में से पानी छोड़ दिया है और पानी सूखने के बाद चिकन में से तेल भी छोड़ दिया है। तो आप भी इस तरीके से फ्राई करना और इस तरीके से बनाना चिकन। और जो भी टिप्स मैंने बताया है उसको ज़रूर फॉलो करना, देखना आपका चिकन बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो आप देख सकते हो फ्रेंड मैं किस तरीके से फ्राई कर रही हूँ। तो आप भी इस तरीके से ही फ्राई करना। और चिकन चिकन क्या कोई भी सब्ज़ी आप चूल्हे में बनाओगे तो उसका टेस्ट डबल हो जाता है। तो आप देख सकते हो नीचे से चिपकने लगा है। अभी हम इसमें पानी डाल देंगे। फ्रेंड आप पानी को गरम करके डालोगे तो बहुत ही बढ़िया होता है। तो देखिए मैंने गरम करके डाला है पानी को।
और इसको अभी मैं पकाऊंगी अच्छे से। और फ्रेंड ये चिकन गलने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा करके ही पानी डाला है। आप अपने हिसाब से डाल सकते हो पानी। तो देख सकते हो बहुत अच्छे से उबाल आ रहा है। अब मैं इसमें आलू और लस साबुत वाला जो लहसुन होता है वो मैंने लिया है, उसको मैं डालूँगी चिकन में। तो देखिए आलू और लहसुन को मैंने डाल दिया है। फ्रेंड आप भी चिकन में ऐसे साबुत वाला लहसुन डाल के एक बार खा के देखना, बहुत ही बढ़िया लगता है। तो देखिए मैंने आलू और लहसुन को डाल दिया है। अभी मैं ढक ढक के इसको बहुत अच्छे से पकाऊंगी और चेक करूंगी कि आलू गला है या नहीं। तो आप भी इस तरीके से बनाना, देखना बहुत ही अच्छा बनेगा आपका चिकन। तो फ्रेंड वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप किए बिना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और चैनल पर नया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दे देना। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए मैंने ढक के पकाया है चिकन को, इसका पानी जो है वो बहुत हद तक सूख गया है। और देखिए आलू भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। और लहसुन को मैं दिखाती हूँ आपको, लहसुन भी काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अभी हम इसमें लगाएंगे तड़का। तो सबसे पहले हम चिकन को निकाल लेंगे एक पतीले में। तो आप देख सकते हो मैंने एक पतीले में निकाल लिया है। फ्रेंड आप इसका कलर देख सकते हो कितना बढ़िया आया है कलर। तो मैंने जो टिप्स बताया है आप उसी टिप्स को फॉलो करोगे तो आपका चिकन भी ऐसा ही बनेगा। तो देखिए कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ही तेल डाला है और उसमें मैंने डाल दिया है जीरा। जीरा जब अच्छे से चटक जाए फिर मैं इसमें एक तेज़ पत्ता डाल दूँगी। और अभी हम इसमें डाल देंगे तड़के के लिए। तो देख सकते हो आप मैंने डाल दिया है तड़के में और थोड़ी देर मैं इसको ढक के पकाऊंगी। तो आप देख सकते हो इसकी ग्रेवी बहुत गाढ़ी हो गई है बहुत अच्छे से। अब मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर मैं डालूंगी। आप चाहे तो चाहो तो लास्ट में धनिया भी डाल सकते हो, हरा धनिया। तो मैंने धनिया पत्ता नहीं डाला है, बस गरम मसाले को डाल दिया है। तो फ्रेंड देख सकते हो मेरी चिकन बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। आप देखिए देखने में कितना बढ़िया दिख रहा है, ये खाने में भी उतना ही टेस्टी बना था। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, कमेंट्स करके ज़रूर बताना। तो देखिए चिकन बिल्कुल रेडी है। आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हो, चावल के साथ भी खा सकते हो और ऐसे खाली खाली भी खा सकते हो। जैसा आपको पसंद हो आप उस तरीके से लीजिए, खाइए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपका चिकन कैसा बना है। खुद खाइए, सबको खिलाइए फैमिली में, देखना सबको बहुत पसंद आएगा, आपको भी पसंद आएगा।